नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। इस वीडियो में हम साइंस के कुछ क्वेश्चन देखेंगे जो कि रिपीट पर एग्जाम में पूछे गए हैं। हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट साइंस है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप हमारा ये वीडियो देखकर अपने साइंस के क्वेश्चंस चेक कर सकते हैं। पासिंग मार्क्स 50% का रहेगा। मैक्सिमम आंसर आपको देना है जिससे आपको तैयारी आपको पता चलेगी। चलिए शुरू करते हैं। हर क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन के साथ में ही है, चेक करते जाइए अपने आंसर्स भी। सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटहारी पादप है? तो घटपर्णी, जिसको पिचर प्लांट आप बोलते हैं, यह एक प्रकार से कीटहारी पादप है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ अमोनिया की हैबर विधि में आयरन उत्प्रेरक के लिए निरोधक का काम करता है? निम्न में से कौन सा पदार्थ अमोनिया बनाने की हैबर विधि में आयरन उत्प्रेरक के लिए निरोधक का काम करता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा कोबाल्ट। अमोनिया बनाने की हैबर विधि में आयरन उत्प्रेरक के लिए निरोधक का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु के ठंडे होने की दर उस वस्तु तथा उसके चारों ओर के माध्यम के तापमान के अंतर के अनुक्रमानुपाती होती है, यह किसका नियम है? किसी वस्तु के ठंडे होने की दर वस्तु तथा उसके चारों ओर के माध्यम के तापमान के अंतर के अनुक्रमानुपाती होती है, यह न्यूटन का शीतलन का नियम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, घटपर्णी निम्नलिखित में से कौन सा भाग घट के रूप में रूपांतरित होता है? जो पिचर प्लांट होता है उसमें उसका कौन सा भाग घट के रूप में रूपांतरित होता है? तो पिचर प्लांट का जो पत्ता होता है वो घट के रूप में रूपांतरित होता है। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी क्रिया में कोई उत्पाद उत्प्रेरक का काम करता है तो उस उत्पाद को हम क्या कहेंगे? तो यदि किसी क्रिया में कोई भी उत्पाद उत्प्रेरक का काम करता है तो उसे स्व उत्प्रेरक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में आर्द्रता की उपस्थिति एक ऐसे स्टील के गिलास के बाहरी सतह पर जल की बूंदें देखकर सुनिश्चित की जा सकती हैं जो स्टील का गिलास किससे भरा हो। वायुमंडल में अगर हमें आर्द्रता की उपस्थिति पता करनी है तो स्टील के गिलास में इनमें से क्या भरा होना चाहिए जिससे स्टील के गिलास की बाहर सतह पर जल की बूंदें देखकर हम आर्द्रता सुनिश्चित कर सकें। तो स्टील का गिलास जो है ठंडे जल से भरा होना चाहिए जिससे उसकी बाहर सतह पर जल की बूंदें देखकर आर्द्रता सुनिश्चित की जा सकती है। नेक्स्ट है, भू भूमपोरिक अंकुरण किसमें पाया जाता है? भूमपोरिक अंकुरण इनमें से किसमें पाया जाता है, जिसको आप भूमि के ऊपरी भाग में भी अगर थोड़ा सा भी नीचे रखते हैं तो भी अंकुरण आपको देखने को मिलेगा। तो भूमपोरिक अंकुरण अरंडी के पौधे में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीश कक्ष प्रक्रम में उत्प्रेरक के रूप में इनमें से किसका प्रयोग होता है? शीश कक्ष प्रक्रम में उत्प्रेरक के रूप में किसका प्रयोग करते हैं? तो शीश कक्ष प्रक्रम में उत्प्रेरक के रूप में नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उबलते जल के द्वारा जलने की तुलना में भाप द्वारा जलना अधिक कष्टप्रायक होता है, क्यों?
तो उबलते जल के द्वारा जलते हैं या भाप द्वारा जलना अधिक कष्टदायक होता है, क्योंकि भाप में गुप्त ऊष्मा बहुत ज़्यादा होती है। तो भाप में गुप्त ताप के कारण उबलते जल से ज़्यादा जलन भाप से जलने में होती है। अधोभूमिक अंकुरण इनमें से किस में पाया जाता है? अधोभूमिक, जिसको जमीन के नीचे रखना पड़ता है, बीज को मिट्टी के थोड़ा नीचे रखना पड़ता है तब जाके अंकुरण होता है। अरंडी के पौधे में ज़्यादा नीचे नहीं रखना पड़ता, बस मिट्टी से थोड़ा सा टच रहे तो भी अंकुरण हो जाता है। लेकिन अधोभूमिक अंकुरण किसमें? तो मक्के में अधोभूमिक अंकुरण पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धनात्मक उत्प्रेरक वह है जो इनमें से क्या काम करता है? धनात्मक उत्प्रेरक वह है जो इनमें से क्या काम करता है? तो धनात्मक उत्प्रेरक वह होता है जो अभिक्रिया के वेग को बढ़ाने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं, यह नियम किसका है? अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं, यह नियम किसका है? तो अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं, यह किरचॉफ का नियम है। राइट आंसर हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। नेक्स्ट है, सजीव प्रजक अंकुरण इनमें से किस में पाया जाता है? सजीव प्रजक अंकुरण इनमें से किस में पाया जाता है? तो सजीव प्रजक अंकुरण जो है राइजोफेरा में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर राइजोफेरा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋणात्मक उत्प्रेरक वह है जो इनमें से क्या काम करता है? ऋणात्मक उत्प्रेरक वह है जो इनमें से क्या काम करता है? तो धनात्मक हमने पढ़ा कि धनात्मक क्रिया के वेग को बढ़ाता है, प्रतिक्रिया अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है। तो ऋणात्मक उत्प्रेरक क्या काम करेगा? उसका उल्टा काम करेगा, अभिक्रिया के वेग को कम करेगा, वह ऋणात्मक उत्प्रेरक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म होते हैं क्योंकि वे, ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म होते हैं क्योंकि वे कैसे होते हैं? तो ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म होते हैं क्योंकि वे ताप के अच्छे रोधक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सामान्यतः अंकुरण के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है? अंकुरण की बात हो रही है, सामान्यतः अंकुरण के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो सामान्यतः अंकुरण के लिए प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट क्या है? निम्न में से सबसे प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट इनमें से क्या है? तो सबसे प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट फ्लोरीन है। राइट आंसर हो जाएगा फ्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है? वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है? तो वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान बॉयलर के अंदर के उच्च दाब के कारण उच्च हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जड़ के किस भाग में सर्वाधिक वृद्धि होती है? जड़ के किस भाग में सर्वाधिक वृद्धि होती है? तो जड़ के मूल शीर्ष के ठीक पीछे वाला भाग जो होता है उसमें सर्वाधिक वृद्धि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीकारक एक पदार्थ है जो इनमें से क्या काम करता है? <clears throat> ऑक्सीकारक एक पदार्थ है जो इनमें से क्या काम करता है? तो ऑक्सीकारक एक पदार्थ है जो दिए गए पदार्थ के मूल तत्व के ऑक्सीकरण अंक को बढ़ाता है, जो दिए गए पदार्थ के मूल तत्व के ऑक्सीकरण अंक को बढ़ाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था? कौन से वैज्ञानिक ने बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था? तो वैज्ञानिक का नाम था डेवी, जिसने बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवस्तंभ मूल इनमें से किस में पाई जाती हैं? अवस्तंभ मूल इनमें से किस में पाई जाती हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा अवस्तंभ मूल गन्ने के पौधे में पाई जाती हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक तांबे के दंड को जलीय सिल्वर नाइट्रेट विलयन में डुबाया जाता है तो विलयन का रंग बदलकर नीला हो जाता है, ऐसा किस लिए होता है? तो जब एक तांबे के डंडे को जलीय सिल्वर नाइट्रेट के विलयन में डुबाया जाता है तो AgCu की अपेक्षा अधिक आसानी से अपचयित होती है, इसीलिए विलयन का रंग बदलकर नीला हो जाता है। राइट आंसर हो जाएगा चांदी कॉपर की अपेक्षा अधिक आसानी से अपचयित हो जाती है, जिसके कारण रंग बदल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले किसने दिया था? तो ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, इसका प्रत्यक्ष प्रमाण रमफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जड़ें इनमें से कहाँ से विकसित होती हैं? जड़ें इनमें से कहाँ से विकसित होती हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जड़ें मूलांकुर से विकसित होती हैं। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अम्लीय माध्यम में पोटेशियम परमैंगनेट की फेरस अमोनियम सल्फेट के साथ में प्रतिक्रिया में पोटेशियम परमैंगनेट में मैंगनीज की ऑक्सीकरण अवस्था में कितना परिवर्तन होगा? तो अगर अम्लीय माध्यम में पोटेशियम परमैंगनेट की फेरस अमोनियम सल्फेट के साथ प्रतिक्रिया कराते हैं तो पोटेशियम परमैंगनेट में मैंगनीज की ऑक्सीकरण अवस्था में प्लस सेवन से प्लस टू तक की ऑक्सीकरण अवस्था में परिवर्तन होगा। जब किसी वस्तु को ठंडा किया जाता है तो उसके अणुओं में इनमें से क्या होता है? तो जब किसी वस्तु को ठंडा किया जाता है तब उसके अणुओं की चाल जो है घट जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तंभ मूल इनमें से किस प्रकार की जड़ें होती हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो स्तंभ मूल अपस्थानिक जड़ का उदाहरण है। राइट आंसर हो जाएगा अपस्थानिक जड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित रासायनिक तत्वों में से किस एक तत्व की अपने सभी यौगिकों में ऑक्सीकरण अवस्था समान होती है?
तो रासायनिक तत्व इनमें से अपने सभी यौगिकों में ऑक्सीकरण अवस्था समान होती है फ्लोरीन की। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फ्लोरीन की अपने सभी यौगिकों में ऑक्सीकरण अवस्था समान होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु के ताप में वृद्धि का अर्थ है वस्तु में किसकी वृद्धि हुई है? तो किसी वस्तु के ताप में वृद्धि का अर्थ है कि वस्तु की ऊष्मीय ऊर्जा बढ़ गई है। राइट आंसर हो जाएगा ऊष्मीय ऊर्जा का बढ़ना वस्तु के ताप बढ़ने का संकेतक है। तो दोस्तों ये था आपका आज का साइंस का टेस्ट सेट पेपर। आगे के क्वेश्चंस इसी प्रकार जारी रहेंगे नेक्स्ट सीरीज़ में। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे नेक्स्ट क्वेश्चंस की सीरीज़ आपको मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलिएगा, लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।